पाइदा बड़ी गिरीवी चीज है, हर कोई उठाने की कोशिश करता है। जब आप किसी को हद से ज्यादा एहमियत दे रहे होते हैं, तो आप अपनी एहमियत उनकी नदरों में खो रहे होते हैं। जिन घरों में दिमाख का रात चलता है, वहां रिष्टे हार जाते हैं। कुछ बाते ऐसी होती हैं, जिन्हें बोलने वाला तो भूल जाता हैं, मगर सुनने वाले इंसान के मन में तीर की तरहा चुप जाती है। किसी को अपनी जिन्दगी से जाने देना, जान देने से ज्यादा दर्द देता है। भरोसा अगर एक बार तूट जाए, फिर चाहे कितनी भी कोशिश कर लो, दुबारा कभी पहले जैसा नहीं हो सकता। मतलब की बाते तो सबसे हो जाती है, जिससे बे मतलब की बाते हो, वही खास है। अब तो दर्द सेहने की आदत सी पड़ गई है, अब किसी से भी दर्द बाटने की जरूरत ही नहीं पड़ती। वक्त कराब था, इसमें सवाल कैसा, अपने ही गेर निकले, इसमें मलाल कैसा, मुझे मौत पसंद है, बे इज़ती नहीं, दुश्मन चलेंगा, गद्दार नहीं। किसी को इतना भी मजबूर मत करो, कि वो अपनी चुप्पी तोड़ कर आपकी धज्जिया उड़ा दे। कौन सुनता है यूही बेवजा मेरी इन शायरियों को, कोई इन में अपना दर्द ढूंडता है, कोई इन में अपनी मुहपट ढूंडता है। कभी कभी मैं दिल के हालाद भी कह देती हूँ, हर वक्त वाह वाह की मुझे ख्वाहिश नहीं है। जिन्दगी में अपनी जगाह बदलो, एक पानी की बोतल दुकान पर 20 उरुपे में मिलती है, वही पानी की बोतल होटल पर 40 की मिलती है, और वही पानी की बोतल एरपोर्ट पर 50 की मिलती है, और अगर इसी तरह आपको भी अपनी कीमत कम महसूस हो रही है, तो जिन्दगी में अपनी जगाह बदलो, आपकी कीमत अपने आप बदल जाएंगी, दुक तो तब आता है, जब याद आता है, हमने जिनसे जिन्दगी के सारे राज पाड़ दिये, अब उनसे बात तक नहीं ह जाती है, मैं कितना खुश रहा करता था, सच्चा हमसपर चहरे का नहीं, दिल का दिवाना होता है, तब बहुत तेर हो चुकी होंगी, जब तुम्हें हम समझ में आएंगे, बात मुहपत और एहसास की होती है, वरना मैसेज, तो कमपनी वाले भी करते हैं, अगर गलत को गल कहने की हमत नहीं, तो तुम्हारी सारी ताकत बेकार है, चलो, दिल की अदला बदली कर लेते हैं, तडप क्या होती है, खुद बखुद समझ जाओंगे, बहुत कुछ हासिल करने में कितना कुछ छूट जाता है, आप किसी को भी अपनी जिन्दगी का सबसे जरूरी हिस्सा मत बनाईए, क्योंकि जब वो इनसान बदलता है, तो आप उनसे नफरत नहीं करते, बलकि अपने आप से नफरत करने लगते हैं, बात बात पर गुसा करने वाले लोग, वही होते हैं, जिने खुद से ज्यादा किसी और की फिक्रू होती हैं, बच्पन में कहानी सुनकर सोत आज अपनी ही कहानी पर रो कर सोते हैं, पता नहीं क्यों छोड़ कर चले जाते हैं वो लोग, जिन्हें हम जिन्दगी समझ कर कभी खोना नहीं चाहते, दोस्त वो होता है, जिसके साथ बाते खुल कर की जा सके, नाकी संभल कर करनी पड़े, कोई भी अपना नहीं होता यहा दूर रहना है मुझे उन सबसे जो मेरे साथ रहकर भी मेरे साथ नहीं है जो तुम्हारी कीमत ना समझे उसके सामने जबरदस्ती कभी अपनी महपत मत दिखाओ मुझे किसी के बदल जाने का कोई गम नहीं बस कोई था जिससे ये उमीद नहीं थी